नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। आपकी चाहत हमारी कहानी है, ये कहानी इस वक्त की मेहरबानी है। हमारी मौत का तो पता नहीं, पर हमारी ये जिंदगानी सिर्फ आपकी दीवानी है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से बहुत सी बधाई और गुड विशेस हो। तो चलिए बिना देरी लगाए आप स्टार्ट कर लेते हैं। इस दुनिया में ऐसा कोई नेक काम नहीं होता जो बिना आफत के पूरा हो जाए। आफतें इंसान को मजबूत बनाती है। खुद के जैसा बनिए, आपके पास इसके अलावा और कोई चारा नहीं। जो व्यक्ति अपने बारे में नहीं सोचता वो सोचता ही नहीं है। अच्छा काम अच्छा नहीं रह जाता अगर उसमें बेहतर की गुंजाइश बनी है। वही अगर सर्वश्रेष्ठ की गुंजाइश है तो बेहतर काम भी मायने नहीं रखता। शुरुआत करने का सबसे बड़ी तरीका है कि आप बात करना बंद कर दें और करना शुरू कर दें। बातों से कुछ नहीं होता, जो मिलेगा आपको अपनी करनी से मिलेगा। जीवन अनुभवों की श्रृंखला है, उनमें से हर एक हमें बड़ा बनाता है, हालांकि कभी-कभी ये महसूस नहीं होता। कृपया जल्दी से जल्दी तय करें कि आप क्या करना और क्या बनना चाहते हैं। एक बार जब अपने लक्ष्य तय कर लिया है आपने, तो सफलता मिलना तय है। हर चीज का बोझ लोगे तो जीवन चिंताओं की पोटली बन जाएगा आपका। जब आप बड़े होते जाते हैं तो बांटना भी सीखना चाहिए। खुद से सवाल पूछते रहे कि आप क्या बेहतर कर सकते हैं, आप क्या जानते हैं, इससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। फर्क इससे पड़ता है कि आप अभी क्या कर सकते हैं और क्या कर रहे हैं। मीठे बोल संक्षिप्त और बोलने में आसान होते हैं, लेकिन उनकी जो गूंज है सचमुच अनंत होती है। छोटी-छोटी बातों में विश्वास रखिए, क्योंकि इनमें ही आपकी शक्ति निहित है, यही आपको आगे ले जा सकती है। अतीत कितना ही सुनहरा क्यों ना हो, वह तो गुजर चुका है। वर्तमान पलों का पूरा लुत्फ उठाना जिंदगी जीने का सही तरीका है। हर काम में खुशी हासिल करना मकसद होना चाहिए। बुद्धिमान व्यक्ति आराम से फैसला लेता है, लेकिन वह अपने फैसलों का पालन जरूर करता है। जहां है वहीं से शुरू कीजिए, जो भी है उसका इस्तेमाल कीजिए। आप क्या कर सकते हैं, जो कर सकते हैं वो जरूर करिए। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग जो रहेगा वो रहेगा पीला, यानी कि येलो कलर, और जो लकी नंबर है वो नंबर दो बन रहा है आज के लिए। वैसे आप स्वभाव से गंभीर हैं और परिस्थिति से जल्दी हार नहीं मानते, फिर भी किस बात के लिए और किस परिस्थिति में अपनी शक्ति लगाना है यह आज आपको तय करना होगा। परिवार और काम की तरफ ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत हो सकती है, तो प्लीज़ परिवार और काम दोनों की तरफ बैलेंस बनाकर रखिएगा।
बेकार की बातों में अपनी शक्ति और वक्त समय बर्बाद ना करें। जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, जो बातें इंपॉर्टेंट है, वही कीजिए, वरना आपका जो इम्पोर्टेंट टाइम जो है वो वेस्ट हो सकता है। साथ ही में आज में आज जो है आपको किसी आयोजन में भागीदार होने का मौका मिल सकता है। आज परिवार के किसी इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर विचार विमर्श होगा और बच्चों के भी उत्तम विचारों की वजह से उनकी सराहना की जाएगी। बच्चे आगे बढ़ चढ़ कर जो है हर चीज़ में जो है अपना हिस्सा लेंगे प्रतियोगिता वगैरह में, तो आप उनको साथ, आप उनका साथ दीजिए, स्पेशली पेरेंट्स, तो उनको बहुत अच्छा लगेगा और वो यकीन मानिए पूरी मेहनत और लगन और निष्ठा से आपका नाम रोशन कर पाएंगे। भूमि से रिलेटेड कार्यों में अगर इन्वेस्ट करने की कोई प्लानिंग बना रहे हैं तो फ़ौरन उस पर अमल करें। परिस्थितियां आज के दिन ठीक नज़र आ रही हैं। आज अपने स्वभाव और विचारों को पॉजिटिव बनाकर रखिएगा। कभी-कभी आपका शंकालु वाला स्वभाव दूसरों के लिए परेशानी का कारण भी बन जाता है, तो आज वही दिन रहेगा, प्लीज़ शक मत करिए किसी को। युवा वर्ग बेकार की गतिविधियों में समय ज़ाया मत कीजिए। अपने करियर से रिलेटेड प्लानिंग्स पर आपको ध्यान देना होगा। इसके साथ ही आज आपके द्वारा बनाई हुई हर प्लानिंग में कुछ न कुछ तकलीफ आपको हो सकती है, कुछ फेरबदल भी करना पड़ सकता है, इसलिए योजना को परिस्थिति के अनुसार बदलते रहना आपके लिए ज़रूरी होगा। जिम्मेदारी चाहे परिवार से रिलेटेड हो या फिर काम से रिलेटेड हो, आपके अकेले, आप अकेले से पूरी हो पाना आज मुश्किल हो सकता है, इसलिए आपको दूसरों की मदद ले लेनी चाहिए, इसमें ही आपका फ़ायदा होगा। घर के नवीनीकरण और रखरखाव से रिलेटेड प्लानिंग्स पर विचार विमर्श होगा। आज किसी सामाजिक गतिविधि में भी आपका इम्पॉर्टेंट जो है वो योगदान बना रहेगा, सामान भी बढ़ेगा। अगर घर या वाहन से रिलेटेड खरीदारी की आज आप योजना बना रहे हैं या बन रही है तो उसके लिए भी समय अभी अनुकूल ही दिखाई दे रहा है। लेकिन हाँ, कभी-कभी आपके विचारों में वहम और संकीर्णता जैसी नेगेटिव बातें परिवार के लोगों के लिए परेशानी का कारण बन सकती है, इसलिए अपने व्यवहार और विचार में बदलाव लाने की कोशिश करें। अगर आप ऐसा करते हैं तो सब कुछ पॉजिटिव रहेगा और आपको भी मानसिक शांति जो है वो मिलती नजर आएगी। तो अब आगे बढ़ लेते हैं, बात करते हैं बिजनेस और करियर की। आज कार्य क्षेत्र में कुछ खास फैसले लेने में दिक्कतें आ सकती हैं। बेहतर होगा कि कुछ भी नया शुरू करने की अपेक्षा जो है वर्तमान चीज़ों पर ध्यान दें। नौकरी पेशा लोगों को किसी ऑफिशियल कार्य के लिए यात्रा भी करनी पड़ सकती है, तो काम के सिलसिले में यानी कि आपको जाना पड़ सकता है। साथ ही में आज सोने से रिलेटेड व्यवहार सतर्कता रखकर रखें, यानी कि जो सोने के व्यापारी हैं, सोने का काम करते हैं, तो उनको आज थोड़ी बहुत सावधानी बरतनी होगी हर चीज़ में।
इसी के साथ ही इस समय बिजनेस में लेन देन के समय पक्के बिल का इस्तेमाल कीजिएगा, क्योंकि किसी भी तरह की इंक्वायरी की आशंका भी बन रही है आज के दिन। रिटेल की अपेक्षा होलसेल कार्य ज़्यादा आज के दिन सफल होने वाले हैं। इस समय ऑफिस या माहौल, ऑफिस का जो माहौल है वो बहुत ही बढ़िया और शांतिपूर्वक बना रहेगा। सभी अपनी अपनी जगह ठीक ढंग से काम करते नजर आएंगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं होगी। जिनका मार्केटिंग का काम है वो भी आज काफ़ी ज़्यादा उसी चीज़ में बिजी रहते नजर आएंगे। पुराने क्लाइंट्स द्वारा नया काम आज आपको मिल सकता है, तो प्लीज़ आप कॉन्टैक्ट्स जो हैं अपने बढ़ाते रहिए और पुराने कॉन्टैक्ट्स को जो है छोड़िएगा मत, उसे भी सेव करके रखिए, वो भी कभी ना कभी आपके जो हैं काम आ ही सकते हैं। तो बिजनेस और करियर के बाद अब आगे चलते हैं और बात करते हैं लव लाइफ की। लव लाइफ कहती है कि पति पत्नी दोनों ही व्यस्तता की वजह से घर पर समय नहीं दे पाएंगे। यानी कि अगर आप दोनों ही कोई काम वगैरह जॉब करने जाते हैं तो आज आप घर पे दोनों ही समय नहीं दे पाएंगे, लेकिन घर का माहौल तो बना ही रहेगा। किसी प्रकार की चिंता मत कीजिए, घर पर सब कुछ ठीक ठाक रहेगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आ रही है। पार्टनर पर पूरा नियंत्रण लाने की कोशिश रिलेशनशिप के लिए तकलीफदायक हो सकती है। चीज़ें जैसे आप चाहते हैं वैसे नहीं हो पाएंगे। आपको अपने पार्टनर को कुछ समय देना होगा कुछ सोचने के लिए। उनको भी थोड़ा समय दीजिए ताकि वो भी विचार विमर्श करके देख सकें कि जो आप कहने की कोशिश कर रहे हैं वो ठीक है या नहीं ठीक है। ये फैसला आप उन पर छोड़ दें, ज़बरदस्ती प्लीज़ मत कीजिएगा, तभी आपके लिए और उनके लिए बेनिफिट रहेगा, बढ़िया रहेगा। आज पार्टनर के द्वारा मिले हुए सुझाव की वजह से आज आपका फ़ायदा भी कई लोगों का हो सकता है। पारिवारिक वातावरण जो है वो खुशनुमा और सुखमय बना रहेगा। घर के सभी सदस्य मेंबर्स आपस में काफ़ी ज़्यादा प्रफुल्लित रहेंगे, खुश रहेंगे, कोई भी दिक्कत वाली बात नज़र नहीं आ रही है। बस आपको जो है घर में थोड़ा सा टाइम ज़रूर देना चाहिए। तो चलिए अब लव लाइफ के बाद अब आगे बढ़ लेते हैं और बात करते हैं आज के स्वास्थ्य के बारे में। तो स्वास्थ्य आज आपके लिए कहता है कि इस समय जो है एलर्जी, खांसी, जुकाम ये स्थितियां हो सकती हैं। लापरवाही मत बरतिएगा, अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना बेहद ज़रूरी रहेगा आपके लिए। अपनी क्षमता से ज़्यादा वक्त काम करना आपके लिए तकलीफ़दायक भी हो सकता है, इसलिए आप उतना ही काम करें जितना आपके लिए ज़रूरी है। आज पेट में बढ़ती जलन जो है कई लोगों को तकलीफ़ हो सकती है। मिर्च मसाले वाली चीज़ें मत खाइए और हाँ, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स का इस्तेमाल करेंगे। अत्यधिक काम की वजह से आज कई लोगों के स्वभाव में चिड़चिड़ापन देखने को मिल सकता है, खुद भी महसूस करेंगे। मेडिटेशन और योगा करना इस समय आपके लिए उचित हल निकलेगा इस चीज़ का। तो प्लीज़ आप मेडिटेशन के लिए योगा कीजिए, व्यायाम की व्यायाम करें तो आपके लिए बहुत ही सुखद रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए अब अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके बारे में कहते हैं कि अगर आज आप किसी मंदिर धार्मिक स्थल पर जाते हैं कि सत्संग सुनने जाते हैं तो आप आज पानी की सेवा ज़रूर कीजिएगा या फिर आप उसमें जो है अपना सहयोग दे सकते हैं किसी ना किसी रूप में। और साथ ही में सत्संग ज़रूर सुने, आप ऑनलाइन भी सुन सकते हैं, कहीं से भी अगर आपको कोई अच्छा सत्संग मिलता है, अच्छी बातें मिलती हैं तो ज़रूर सुने। इससे जो है आप अपनी खामियों को पूरा कर पाएंगे और आप एक बहुत ही बढ़िया अपने इमेज को निखार पाएंगे। तो आप जो है खुद को निखारने के लिए इस आसान सा उपाय ज़रूर कीजिएगा। और हाँ, सूर्य देव को आज जल चढ़ाना मत भूलिएगा। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा प्लीज़। धन्यवाद।